अस्सलामुअलैकुम। DefinitionsinUrdu में एक बार फिर हम आपको खुश आमदीद करते हैं। आज जो हम डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं वो है Magnet और Magnetic Field के बारे में। चलें पहले बात कर लेते हैं Magnet क्या होता है। अब magnet is a special type of material having two poles, north and south. एक Magnet मैंने यहाँ पे बनाया है, एक मटेरियल जिसके दो पोल्स होते हैं, नॉर्थ और साउथ, और उसकी एबिलिटी होती है एक अट्रैक्ट करने की और दूसरी एबिलिटी होती है उसकी रिपेल करने की। अब Magnetic Field की बात करते हैं कि Magnetic Field क्या होती है। A force that pulls on other ferromagnetic materials such as iron and attracts and repels others. एक ऐसा, एक ऐसी फील्ड जो कि अदर मैग्नेटिक मटेरियल्स यानी कि आयरन या फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स, अब एक Magnetic Field इस तरह की होती है, मतलब इस फील्ड के अंदर अगर कोई भी मटेरियल आता है तो उसको ये अट्रैक्ट कर सकता है या रिपेल कर सकता है। अब दो कंडीशन हैं हमारे पास, Magnet अट्रैक्ट कब कर सक करता है और रिपेल कब करता है। Magnet अट्रैक्ट उस वक्त करता है जब इसके पोल्स डिफरेंट हों, यानी कि एक नॉर्थ पोल हो तो दूसरा साउथ हो। अगर मैं इधर बना के दिखा दूं, यहाँ नॉर्थ और यहाँ साउथ, तो इन दोनों के बीच में होगी अट्रैक्शन। और जिस तरह दूसरी बात कह रहा हूँ, अगर ऐसा कोई Magnet हो जिसके सेम पोल्स हो, यानी यहाँ पे नॉर्थ है तो यहाँ पे भी नॉर्थ हो, अगर साउथ की बात करें दोनों साइड अगर साउथ हो तो यहाँ पे होगी एक रिपल्सिव फोर्स और यहाँ पे होगी एक अट्रैक्टिव फोर्स। रिपेल करता है सेम पोल्स को और अट्रैक्ट करते हैं डिफरेंट पोल्स को। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें हमने Magnet और Magnetic Field के बारे में पढ़ा। उम्मीद है आपको वीडियो समझ, समझ आई होगी। Like करें, Comment करें और Subscribe करें। शुक्रिया।